यूपी में चुनाओं की तारीखों का एलार हो चुका है जैसे जैसे चुनाओं की तारीख नजदीक आती जा रही है तो देखना यह है यह यह बदायू की जनता के मन में क्या है अधिकतर ग्रामीड शेत्र की जनता क्या चाहती है जनता के मन को जानने की कोशिश की हमारे बदाता बदायू से विजराठोर देखे ए रिपोर्ट। अगर बात इस गाउं की करें तो दातगंज म्याव रोज पर बिरिया डांडी गाउं पड़ता है और इस गाउं में मैं पीछे दिखाना चाहूँगा महिलाई भी बहुत संख्या में हैं और क्या 2022 जो चुनाव चल रहा है उसमें किसकी सरकार बनाएंगे और समस्य आप तब उन्होंने क्या क्या जय लिए है ठीक है हमारे साथ कुछ प्रोस सइधर हैं मैं उनसे भी जानूंगा कि 2022 में किसकी सरकार बनाएंगे क्या कोई बहन जी के ऐसे चार कारी बता देजे बहन जी ने मेडिकल कालेज बनवाएं और सिक्षा के लिए बहुत विकास किया है और अच्छा पांच बरस बीट गए यहां पर विधायक थे राजीव कुमार सिंग अब्गु भीया उनके कारिये क्या है क्यों आप बहिंजी को चुनना चाहते हो दौजार बाइस में किसे रिपीट कर पाएंगे क्या नहीं बिल्कुल नहीं इस सरकार का सूपड़ा साप हो ग करें आप इस पर बात करेंगा ना समाज में इस पर बात करेंगा बहुत करेंगा बात किस्पे ऊगी इन पर कोई बात नहीं करने वाला मीडिया भी दिखाती जो लोग बोग चाहते हैं जी बिल्कुल 2022 में भाईया किसकी सवरकार ला रहे हैं ? अच्छा क्यूंग उनका कारि कि अच्छा और सुश्च तर्शिक इसकिस्ता ला रहे हैं किसके लाएंगे ज़सकी पांटी में किया दिखा थी पॉइसा क्शाली को सब्सकों बहुत बावर दिकारी पॉइसा जाका है कि वर्ली इंडिया आज जो है सहरी छेत्रों से निकल करके गिरामीर अंचल में भी पहुंची है और गाउं की ज़ीवन है जिस तरह रुख कर देता है उदर सप्ताय पलट देती है सरकारे पलट देती है आज हम बात कर रहे हैं दातगंज 117 विधान सवा से और यहां से जानेंगे ग्राम पंचायत है आज बिर्या डाणी और इस गाउं के लोगों की क्या सोच है 2022 में किसकी सरकार बना रहे हैं और उ सपागी सरकार बना रहे हैं सपागा तो बड़ा जब्वाही अलग है यूपी का मंतरी शाप काट लिया है वह सब्सक्राइब बहुत जाना महल बन चुका है अगर आप एक चीज़ बूल रहे हैं स्वामी परसाद महुरिया को आ गया है परवार में दूपार्टी उनको विस्तिपा देना जी है मंत्री बस्ते अपने रात तो एक चैनल को इंट्रव्यू दे रहे थी संग मित्रा महुरिया कह रहे थी पिता का अपना जीवन है वह बेटी नहीं पितागी आपको क्या लगता है सपा और भाजपा की लडाई में क और आप बोट कहां दे रहे हैं वह बीएसपी के लिए अच्छा बीएसपी को क्या लगता है भेहन जी की सरकार बनेगी अनुस्वासन हिंता करने वाला नहीं है बहुत बढ़ियां लगता है आपको हमको लगता है यह कि मलब बीएसपी की गौवर्मेंट बने और किसी की ग अच्छा भीया नहीं है पुदि टेशन है अच्छा बिएसपी के लिए तो कहां का गव जाना कौन रहता है आपके अधकार ब्लूँ मर जातीये है आपि आप्या नहीं है आपको लिए लोगी नहीं रखाए पनवाई गवसाले पनवाई गौवर्या साली मर जाती इसे दोटाना को इसे लोग परेशान है अच अच्छा एक वार्वा ना अच्छा गूलाना अच्छा चाहें को याज बागो शत्ता से लड़ाना दूसरी सरकार गुलाना चाहें कोई आजा चलेगी वहांद उस्टा सरकार नहीं जूटे बादे करके आई सिर्फ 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 सत्ता हत्याने के लिए जूटे बादे किये 15 लाग खाने में आया जो चार कोड़ रोजगार मिला तो रोजगार किसी को मिला जीएश्टी से किसका फाइदा हुगा काला धन वापस आया हुए है अपने अमेरिका में भी जा रहे हैं यहा हम लुवद खुल करने के लिए हैं अच्छा बहें जी का है तो आजया जाता है तो इसे कौन कों से अच्छे विडिकास हो सवल्माज करवाने कि मांग करेंगा मुन से तो आप भाजपा नहीं से करें लेकर तो कहीं ना कहीं भाजपास सरकार आई तो सरफ जुमले और बादे करके आई जो भाजपा का नाम बदल के बारती जुमला पार्टी रख देना चाहिए और इस समय जो छोड़ रहे हैं लोग को दिन पर दिन देखतो एकड़ आएक दो विकट गरता जा रहा है कोई मंत्री कोई विदाय किस्तिपा लेता जा रहा है तैयार हो रहे हैं सब जी बिलकुल यह थे गिराम पंचाइद दिरिया डांडी के लोग कहीं ना कहीं यह वर्तमान सरकार से रोष्ट हैं इनको देखते हुए गाउं में अभी तक जो काबजों में कारी हुआ वो गिरामी इनको प्राइर यह वर्तमान सरकार जा रहा है अगिरामी के लोग कोई रहा है तैक जो की भी प्राइद दिरिया अग्या बिलकुल यह थे गिरामी के लिए यह थे गिलकुल देखते हैं।